नमस्कार। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की समस्या होती है कि उनके गाड़ी का वायर चूहा काट देता है। क्या उनमें से आपकी भी ऐसी समस्या है क्या? अगर आपका भी ऐसा समस्या होगा तो आज की यह वीडियो आपके लिए बहुत ही काम की वीडियो हो सकती है। साथ साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकॉन की बटन को क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो दोस्तों, चूहा वायर न काटे इसके लिए तरह तरह की जो आइडिया होती है ऐसा लोग अपनाते हैं, करते हैं, लेकिन उससे कुछ फ़ायदा नहीं होता है। कुछ लोग तंबाकू रखते हैं गाड़ी में, उससे भी कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। कुछ लोग कोई मार्केट में स्प्रे आता है वो मारते हैं, लेकिन उसका जो थोड़े समय के बाद में वो भी ख़त्म हो जाता है। उसका जो खुशबू चूहा जिसकी स्माइल से चूहा भाग जाए वो भी थोड़ा टाइम के बाद ख़त्म हो जाता है, वो भी बाद में कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। और चूहा कभी भी आके जो है रात में जब गाड़ी पार्क रहती है तो उसमें कहीं से भी कहीं से भी सॉकेट के पास से ऐसे जगह पे काट वायर को काट देता है कि बाद में गाड़ी स्टार्ट करने में दिक्कत होती है या और दूसरा कहीं कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है। कोई भी वायर कहीं से भी अगर काट देगा चूहा तो कुछ भी गाड़ी में प्रॉब्लम आ सकती है। कभी हेडलाइट का हो गया, कभी साइड लाइट का, सिंगल लाइट का, या कुछ भी हॉर्न नहीं बजता है, या तो स्टार्टिंग में प्रॉब्लम हो गया। ऐसा बहुत सारे केसेस आते रहते हैं, बहुत लोगों के गाड़ी में प्रॉब्लम आते रहता है। तो हम लोगों ने जिस टेक्निक से बात, जिस मतलब जो आइडिया है ये जितने लोगों को बताया है, जितने लोग ने उसको फॉलो किया है, उसको यूज किया है, तो उन सबको इस प्रॉब्लम से छुटकारा मिल गया है। तो इसके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि जिन लोगों को ऐसा प्रॉब्लम है उन लोगों तक यह वीडियो पहुँचे और वो लोग जो है इसका फ़ायदा ले सकें। तो दोस्तों, चाहे ये सिर्फ थ्री व्हीलर के लिए नहीं है, फोर व्हीलर और बाइक, कोई भी मतलब कार बाइक सब गाड़ी में ये यूज आने वाला आइडिया है और एकदम सस्ता आइडिया है, बिल्कुल ज़्यादा पैसा नहीं लगने वाला है। न तो आपको किसी के पास जाना है, न तो गैरेज में जाना है, न मैकेनिक के पास जाना है, इसको आप खुद से कर सकते हो। तो इसके लिए आपको करना ये है कि अगर आपके पास पहले से ग्रीस पड़ी है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आपको एक ऐसा ग्रीस का डिब्बा ले लेना है और उसमें से उसे खोल के ग्रीस खुद अपने हाथ से, नहीं तो आपको इसके लिए किसी को पैसा देना है, ना तो गैरेज में जाने की ज़रूरत है, ना किसी कारीगर के पास जाने की ज़रूरत है। बस आपको ग्रीस लेना है और वो ग्रीस को खुद अपने से आप कर सकते हो। इस तरह से ग्रीस उंगली में लेके सब जगह सॉकेट पे और जहाँ तक वायर में भी अगर लगा सकते हो तो लगा दो, अक्सर सॉकेट के पास से ही चूहा वायर काट देता है। और अगर वायर में भी आगे लगा देंगे तो अच्छी बात है। और जिस जगह पर चूहा बैठता है वो लोग अपना एक जगह बैठ बना लेते हैं, जैसे ड्राइवर सीट के नीचे जो पैक अभी आ रहा है, जो सीट पूरी पैक रहती है, तो अंदर जो सॉकेट है या जहाँ बैठने की जगह है चूहे की, उस जगह पे एक ग्रीस लगा दें। और बाकी सॉकेट में सब जगह जितनी सॉकेट है सब जगह सॉकेट जो खुली है बाहर से ऐसा लग रहा है कि चूहा इसे काट सकता है, सब जगह पर ग्रीस को लगा दें। इसमें बहुत थोड़ी मात्रा में ग्रीस यूज होगा, बाकी का बची हुई ग्रीस आप जो है कि गाड़ी में और दूसरी जगह पे यूज कर सकते हैं। और इस वीडियो से उन लोगों का बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा जिन लोगों की गाड़ी दो चार दिन के लिए खड़ी रहती है। गाड़ी जब खड़ी रहती है ना तो उसमें चूहे लोग एकदम आराम से बैठ जाते हैं। दो दिन तीन दिन के लिए अगर गाड़ी खड़ी है तो उसमें एकदम वो शांति से बैठते हैं। तो उनके लिए बहुत ही ये फ़ायदेमंद वीडियो हो जाएगी। ये आइडिया को अगर वो यूज करेंगे ना तो उनका बिल्कुल चूहा जो है नुकसान नहीं कर पाएगा। इसके साथ एक बात और ध्यान देना है कि जब भी गाड़ी को सर्विस करेंगे तो सर्विस करने के टाइम में पूरी तरह से वो गाड़ी का जो ग्रीस लगा हुआ रहेगा वायर के अंदर वो पूरा क्लीन हो जाएगा। तो सर्विस करने के बाद में फिर से आप उसी तरह से ग्रीस वायर पे और सॉकेट के पास लगा देंगे तो चूहे से एकदम बिल्कुल आपको सेफ्टी हो जाएगी। और एक बार अगर वो गाड़ी के अंदर आया और उसके पैर में या मुंह में, जब उनके दांत में ऐसा वायर काटने जाते हैं वो और दांत में अगर ग्रीस लग जाती है तो एकदम बौखला जाते हैं, पागल हो जाते हैं, उनको चिपचिपा हो जाता है और वो परेशान हो जाते हैं। तो इस तरह से जितने लोग इस आइडिया को अपनाया है अभी तक फिर से उनके गाड़ी में चूहा वायर काटने का जो प्रॉब्लम होता है वो फिर से आया नहीं, फिर से वायर चूहा काटा नहीं है। तो दोस्तों यह आइडिया जो है आप खुद एक बार यूज करके देखो। इसके पहले आपने अगर आपके गाड़ी में चूहे का वायर काटने का प्रॉब्लम है तो आपने चाहे तंबाकू का पूड़ी यूज किया हो या कुछ भी यूज किया हो, वो जो भी किया होगा आपने, लेकिन अगर फिर भी चूहा वायर काट देता है और ऐसा प्रॉब्लम अक्सर देखिए जहाँ पर जो गाड़ी पार्क करने की जगह रहती है ना, गाड़ी खड़ी करने की जगह रहती है रात को, तो उस जगह पे अगर कुछ खाने पीने जैसा सामान अगर गिरा रहता है तो ऐसे जगह पे अक्सर जो है कि खास करके चूहे लोग वहाँ पर आते ही हैं। और उस जगह अगर गाड़ी खड़ी रहेगी तो उसमें का वायर जो है गाड़ी के अंदर फिर वो रात को घुस के बैठ जाते हैं और वायर कुतर देते हैं। तो ये प्रॉब्लम से आपको इस आइडिया से पूरी तरह से छुटकारा मिल जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतने ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।